युवाओं को उनकी प्रतिभा की जगः, उनकी भाषा के आधार पर जज किया जाना, उनके साथ सबसे बड़ा अन्याय है। मात्रु भाषा में पढ़ाई होने से भारत के युवाँ टलेंट के साथ अब असली न्याय की शुरुवात होने जा रही है। और ये सामाजी न्याय का भी एहम कदम है। दुनिया में सैक्रों अलग-अलग भाषाए हैं। हर भाषा की अपनी एहमियत है। दुनिया के जादातर विक्सित देशों ने अपनी भाषा की बदौलत बड़त हासिल की है। अगर हम केवल यूरोप को ही देखें तो बहां जादातर देश अपनी अपनी नेटिव भाषा का ही इस्तिमाल करते हैं। लेकिन हमारे यहां इतनी सारी सम्रुद्ध भाषाए होने के बावजुद हमने अपनी भाषाओं को पिछडे पन के तौर पर पेश किया। इससे बड़ा दुरुभागे क्या हो सकता है। कोई कितना भी इनोवेटिव माइंड क्यों न हो अगर वो अंग्रेजी नहीं बोल सकता था तो उसकी प्रतिभागों जल्दी स्विकार नहीं किया जाता था। इसका सबसे बड़ा नुक्षान हमारे ग्रामिन अंचल के होनहार बच्चों को उठाना पड़ा है। आज आजादी के अमरित काल में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के जरिये देश ने इस हीन भावना को भी पीछे चोड़ने की शुरुवात की है। और मैं तो येन में भी भारत की भाशा बोलता हूँ। सुनने वाले को ताली बजाने में देर लगेगी तक लगेगी। साथियों अब सोशल साइन्स से लेकर इंजीनियरिंग तक की पढ़ाई भी भारतिय भाशाओं में होगी। युवाओं के पास भाशा का आत्मविश्वास होगा तो उनका हुनर उनकी प्रतिभावी खुल करके सामने आएगी। और इसका एक और लाब देश को होगा। भाशा की राजनिती करके अपनी नफ्रत की दुकान चलाने वालोगा भी शटर राउन हो जाएगा। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से देश की हर भाशा को सम्मान मिलेगा, बढ़ावा मिलेगा।